Stock journey में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त अभिषेक शर्मा और आज हम डिस्कशन करने वाले हैं एक और स्टॉक deepak nitrite लिमिटेड के बारे में। देखिए दोस्तों, आज है बाईस दिसंबर। इस वीडियो में डिस्कशन करेंगे क्या होने वाले हैं कल के इंपॉर्टेंट सपोर्ट्स, क्या होंगे टारगेट्स और क्या स्ट्रेटजी हमें लेकर चलनी चाहिए तेईस दिसंबर मतलब कल के दिन के लिए। तो शुरू करते हैं। देखिए दोस्तों, आज के अगर ट्रेडेड प्राइस की हम बात करते हैं तो तेईस सौ चौदह रुपये पचास पैसे पर स्टॉक ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है। करीबन 1.64% की अच्छी खासी तेज़ी हमें स्टॉक में देखने को मिल रही है। बात करें यहाँ पर बाइंग सेलिंग क्वांटिटी की तो देखिए सेलिंग प्रेशर अभी तक तो हमें यहाँ पर दिखाई दे रहा है। बात करें डिलीवरेबल क्वांटिटी की, 40% के करीब डिलीवरेबल क्वांटिटी यहाँ पर उठाई जा चुकी है। तो अब डिस्कशन करते हैं इसके चार्ट्स के बारे में। ये देखिए दोस्तों, आपके सामने deepak nitrite का 15 मिनट्स का चार्ट हमने लगाया हुआ है। कल की क्लोजिंग आप देख सकते हैं बाईस सौ अस्सी रुपये के करीब हमें क्लोजिंग कल की देखने को मिलती है। और आज यहाँ पर एक गैप अप ओपनिंग के साथ स्टॉक ओपन हुआ है। ऊपर की तरफ एक शानदार हाई बनाया है करीबन तेईस सौ बत्तीस रुपये चौरानवे पैसे का और अभी तेईस सौ तेरह रुपये पचानवे पैसे पर स्टॉक ट्रेड करता हुआ दिखाई दे रहा है। बात करें अगर डेली चार्ट बेसिस पर तो अच्छी खासी बुलिशनेस लगातार दो दिनों से यहाँ पर हमें देखने को मिल रही है। और दोस्तों सपोर्ट की अगर बात करते हैं तो नीचे की तरफ एक इम्पॉर्टेंट सपोर्ट स्टॉक ने बनाई हुई है। ये सपोर्ट है इक्कीस सौ इक्कीस रुपये पिचासी पैसे की, two one two one point eight five ये एक इम्पॉर्टेंट सपोर्ट है दोस्तों, इस पर आपको नज़रें बनाकर रखनी है। अब देखिए बात करते हैं यहाँ से क्या होने वाले हैं नेक्स्ट टारगेट अगर यहाँ से तेज़ी जारी रहती है। दोस्तों अगर यही तेज़ी बरकरार रहती है तो नेक्स्ट टारगेट deepak nitrite में आप चौबीस सौ रुपये का लेकर चल सकते हैं। देखिए बात करें यहाँ पर स्ट्रेटेजी की, क्या फ्रेश बाइंग का मौका बनता है या हमें थोड़ा वेट करके चलना चाहिए। तो देखिए दोस्तों, हमारे हिसाब से बिल्कुल आप इस लेवल पर ऐड करके चल सकते हैं। यहाँ पर शानदार मौका बना हुआ है बाइंग का। और अगर आपके पोर्टफोलियो में पहले से ही दिक्कत स्टॉक शामिल है तो आप इसको होल्ड करके चल सकते हैं। यही स्ट्रेटजी आपको अपनानी है इस समय deepak nitrite के अंदर। आप चाहें तो अपनी खुद के एनालिसिस, खुद की रिसर्च ज़रूर करके चल सकते हैं। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।